हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज हम आप लोग के लाए हैं bihar civil court से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, और इसमें से मैथ से भी कुछ प्रश्न होंगे और जीके जीएस से भी, हिंदी से भी और इंग्लिश से भी, मतलब सभी विषय से प्रश्न होंगे। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, प्रत्येक प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न इंग्लिश से संबंधित है। इसमें आपको बताना नियरेस्ट यानी कि सिनोनिम बताना है। किसका? ये जो वर्ड दिया गया रिकॉल, इसका आपको सिनोनिम बताना है। तो यहाँ पे सिनोनिम लिखा आएगा, बेस्ट एक्सप्रेस लिखा आएगा, नियरेस्ट लिखा आएगा, तो समझ लीजिएगा आपको उसका सिनोनिम बताना है। तो वर्ड दिया है रिकॉल, रिकॉल का सिनोनिम बताना। तो पहले आपको रिकॉल का मीनिंग पता होना चाहिए। इसका अर्थ तो आप लोगों को पता होगा, याद करना, रिकॉल करना यानी कि याद करना, ठीक है। ऑप्शन में दिया स्पीक मतलब बोलना होता है, पते है। रिसीव मतलब प्राप्त करना, और फेस मतलब जानबे करते चेहरा। तो आप बताइए इसका आंसर क्या होगा? रिमेंबर मतलब होता है याद करना, रिमेंबर का भी मतलब क्या होता है? याद करना। आपको सिनोनिम बताना सेम अर्थ वाला। स्पीक मतलब बोलना होता है, स्पीक मतलब क्या होता है? बोलना होता है। रिसीव मतलब होता है प्राप्त करना। सबका मीनिंग तो बता देते हैं। रिसीव का अर्थ होता है कोई चीज़ आप रिसीव करते हैं, प्राप्त करते हैं, ठीक है। और फेस, फेस का अर्थ जानबे करते चेहरा है, फेस है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रिमेंबर। जो अर्थ रिमेंबर का है वही अर्थ रिकॉल का है। रिकॉल का अर्थ क्या होता है? याद करना। तो रिमेंबर का भी अर्थ क्या होता है? याद करना। तो रिकॉल का सिनोनिम हो जाएगा रिमेंबर। इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है ये जीके जैसे संबंधित पॉलिटी से। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कानून के समक्ष समानता को निर्दिष्ट करता है? यहाँ से दो प्रश्न आप याद रखिएगा। कानून के समक्ष, कानून के समक्ष समानता, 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 इक्वलिटी, समानता। और एक है कानून के समान, कानून के समक्ष संरक्षण। दोनों प्रश्न को याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कानून के समक्ष समानता किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये लिया गया है इंग्लैंड से। किस देश से? इंग्लैंड से, ब्रिटेन से, ठीक है। उसके बाद कानून के समक्ष संरक्षण ये लिया गया अमेरिका से, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से, याद रखिएगा। और आर्टिकल किसमें है? तो आर्टिकल 14 में है, आर्टिकल 14 में है। ये भी आर्टिकल वो इतना ही है, 14 है, आर्टिकल 14। यहाँ से दोनों प्रश्न याद रखिएगा। कानून के समक्ष अगर समानता बोलेगा तो इंग्लैंड से लिया गया आर्टिकल 14, और कानून के समक्ष संरक्षण तो अमेरिका से लिया गया है और आर्टिकल 14। तो दोनों प्रश्न याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। समक्ष समानता पूछेगा तो इंग्लैंड, संरक्षण पूछेगा तो अमेरिका, बस इसी को याद रखना है, आर्टिकल सेम है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कानून के समक्ष, समक्ष क्या समानता है ना, समानता की बात कर रहा है, समानता यानी कि ब्रिटेन, समानता यानी कि ब्रिटेन। अगर संरक्षण पूछता तो यूएसए हो जाता। आर्टिकल, आर्टिकल 14, आर्टिकल 14 में। 44 में है समान नागरिक संहिता, कॉमन सिविल कोड, समान लिख देते हैं, समान नागरिक, भारत का एकमात्र राज्य जहां लागू है गोवा, समान नागरिक संहिता, कॉमन सिविल कोड अनुच्छेद चौवालीस इक्कीस में है निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी, निजता का अधिकार, निजता का अधिकार, सांस लेने का अधिकार सब इसी में है, निजता का अधिकार। उसके बाद आर्टिकल अठारह में उपाधि का अंत, उपाधि का अंत, उपाधि का अंत। तो सभी को आप याद रखिएगा, सभी आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक और आर्टिकल याद रखिएगा, आजकल देते हैं ना हम लोग कोई बाइक लेके जाते हैं चालान काट देता है, पोल्यूशन कहाँ ये है चालान काट देता है, ये सब किस आर्टिकल के अंतर्गत आएगा? तो आप याद रखिएगा आर्टिकल इक्कीस के अंतर्गत ही आएगा चालान जो काटता है पुलिस सब चालान, तो आर्टिकल इक्कीस के अंतर्गत निजता का अधिकार आर्टिकल इक्कीस। नेक्स्ट है धरती पर एक वस्तु का भार, ये आ गया फिजिक्स। धरती पर एक वस्तु का भार छह सौ न्यूटन है, चांद पर उस वस्तु का भार कितना होगा? पते है चांद पर उस वस्तु का भार जो होगा, धरती पर उस वस्तु का भार का एक बट्टा छः, तो छः सौ का एक बट्टा छः हो जाएगा चांद पर उस वस्तु का भार, यहाँ से कट जाएगा कितना, एक सौ हो जाएगा न्यूटन, कहाँ पे, चांद पे एक सौ हो जाएगा। लेकिन ऑप्शन तो एक सौ दिया नहीं, ऑप्शन दिया जीरो न्यूटन नहीं होगा, छः सौ न्यूटन नहीं होगा, छः सौ न्यूटन से अधिक तो नहीं होगा, एक सौ होगा, छः सौ न्यूटन से कम होगा ना एक सौ, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, छः सौ न्यूटन से कम होगा, एग्जैक्ट एक सौ न्यूटन होगा। तो याद रखिएगा अगर किसी वस्तु का भार पृथ्वी पर जितना रहेगा उसका एक बट्टा छः भाग उसी वस्तु का वजन चंद्रमा पर रहेगा, कहाँ पे, चांद पे। तो पृथ्वी पर वस्तु का भार छः सौ न्यूटन है, चंद्रमा का उसी का एक बट्टा छः, तो छः सौ का एक बट्टा छः एक सौ, तो एक सौ न्यूटन होगा चंद्रमा पर। लेकिन ऑप्शन में तो एक सौ दिया नहीं, ऑप्शन में दिया है छः सौ से कम, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया। देख रहे हैं, बोले ना प्रत्येक टॉपिक से एक प्रश्न होगा। अब आ गया फिर English, I had been work, ये सेंट मतलब नो एरर से संबंधित है, एरर से संबंधित प्रश्न आते हैं ना, अगर इस सेंटेंस में कहीं पे अगर आपको एरर दिख रहा है तो उसको बताना है और आंसर पर टिक लगाना है, अगर एरर नहीं है तो आपका आंसर हो जाएगा नो एरर। ठीक है, पहले हम सेंटेंस को पढ़ देते हैं। सेंटेंस है कि I had been work at the company for five years when I got the promotion. देखिए <laughs> ये तो यहीं पे मतलब फोर सिंस वाला जो सेंटेंस हम लोग यूज़ करते हैं तो उसमें देखिए हैव मतलब सब्जेक्ट हैड बीन के बाद वर्ब का चौथा फॉर्म आता है, बिफोर आता है, I N G form होता है। यहाँ वर्क नहीं होना चाहिए, यहाँ क्या होना चाहिए, वर्किंग। क्या होना चाहिए, वर्किंग, वर्किंग। तो आई हैड बीन वर्किंग होगा, ठीक है, आई हैड बीन वर्किंग, तो सब्जेक्ट हैड बीन के बाद वर्ब का चौथा फॉर्म I N G form. तो यहाँ पे वर्क नहीं होना चाहिए, वर्किंग होना चाहिए, तो इसी यहीं पे एरर है। ये वाला तो सही है, ये वाला भी सही है, ये तो होगा नहीं। इसका आंसर हो जाएगा option B, I had been work नहीं होगा, आई हैड बीन वर्किंग हुआ। क्यों हुआ तो आपको पता होगा, <laughs> बता दिए। प्रश्न आ गया अब हिंदी से संबंधित। आज की सभा में अनेकों लोग उपस्थित थे, वाक्य के किस भाग में अशुद्धि है, एरर है। देखिए हिंदी में भी आजकल एरर पूछते हैं इसी तरह से, अंग्रेजी में पूछते थे, अब हिंदी में पूछते हैं। मतलब एक सेंटेंस दे देंगे, आपको बताना है यहाँ पे कहाँ पे एरर है। इससे पहले बताते थे ना, जिस तरह अंग्रेजी था उसी तरह हिंदी में भी पूछा गया है। तो अब बताना इस सेंटेंस में आपको कहाँ एरर दिख रहा है। आज की सभा में अनेकों लोग उपस्थित हैं, पहली बात यहाँ जो वर्ड आया है, क्या वर्ड आया है, अनेक।
वर्ड क्या आया है? अनेक। ये अनेक वर्ड अपने आप में बहुवचन है। कैसा है? बहुवचन है। इसका बहुवचन नहीं होगा, इसका बहुवचन नहीं होगा, बहुवचन का बहुवचन नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ अनेक का अनेक खुद बहुवचन है, अनेक का अनेक ही रहेगा, लेकिन यहाँ अनेकों कर दिया जो कि गलत है। यहाँ अनेकों नहीं होना चाहिए, यहाँ अनेक ही होना चाहिए। मतलब आज की सभा में अनेक लोग उपस्थित थे, अनेकों नहीं। तो यहीं पे एरर है, तो कहाँ अनेकों वाला किस ऑप्शन में है? ऑप्शन ए में है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया। I hope आप इस सभी प्रश्न को समझ रहे होंगे। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक भी कर दीजिएगा और सारे प्रश्न का पीडीएफ Crazy Gs Adda के नाम से टेलीग्राम में चैनल है, वहीं पर आपको मिल जाएगा। प्रश्न आ गया मैथ से संबंधित, तभी मैथ नहीं था, अब आ गया मैथ। यदि आकाश किसी कार्य को तिरसठ दिनों में कर सकता है और दिशा उसी कार्य को चौरासी दिनों में कर सकती है, उन्होंने बारह दिनों तक एक साथ कार्य किया और उसके बाद दिशा ने कार्य छोड़ दिया और आकाश ने शेष कार्य को पूरा किया, तो कार्य को पूरा करने के लिए आवश्यक दिनों की संख्या, मतलब कितने दिनों में टोटल कार्य खत्म हुआ, समाप्त हुआ है, वो आपको बताना है। आकाश है और कौन है? एक आकाश है और एक दिशा है। आकाश दिशा, आकाश करता है तिरसठ दिन में, दिशा करता है चौरासी दिन में। यहाँ से टोटल वर्क निकाल लीजिए, तिरसठ चौरासी एलसीएम कितना होता है? तिरसठ और चौरासी का एलसीएम निकालिएगा ना, सात नमा तिरसठ बारह, फिर तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस सत्ते छत्तीस सत्ते कितना होता है? छः सत्ते बयालीस, दो सात तिया इक्कीस, इक्कीस चार पच्चीस, दिए तो छः से बयालीस दो चार, सत्ते इक्कीस चार पच्चीस, हाँ दो सौ बावन होता है। सात नंबर तिरसठ बारह, फिर तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, चार तिया बारह, तिया छत्तीस, छत्तीस सत्ते सात चौक बयालीस, हाँ कितना आ गया? दो सौ बावन। तो दो सौ बावन आ गया टोटल वर्क। अब एफिशिएंसी निकाल लीजिए, तिरसठ से कितना बार में जाएगा दो सौ बावन? चार तिया बारह, चार बार में। और चौरासी से कितना बार में जाएगा? तीन बार में। यानी कि आकाश का एफिशिएंसी चार, दिशा का एफिशिएंसी तीन। आगे बोला गया कि बारह दिनों तक सात कम किया, तो आकाश का एफिशिएंसी चार और दिशा की एफिशिएंसी तीन, तो दोनों मिला के एफिशिएंसी कितना हो जाएगा? सात। तो सात की एफिशिएंसी से कितना दिन तक सात कार्य किया? बारह दिन तक। तो बारह सत्तर चौरासी, यानी कि बारह दिनों में चौरासी कम कर लिया दोनों मिलके। तो यहाँ दो सौ टोटल, टोटल वर्क कितना था? दो सौ बावन था। दो सौ बावन में चौरासी वर्क कर लिया, अब कितना वर्क बचा? तो दो, मतलब दो में से चार नहीं जाएगा, बारह में से चार गया आठ, यहाँ बचेगा कितना? चार। चौदह में से आठ गया छः, यहाँ बचेगा कितना? एक, एक सौ अड़सठ बचेगा। अब इस एक सौ अड़सठ कार्य को कौन करेगा? आप तो दिशा छोड़ के चल गई, हाँ दिशा छोड़ के चल गई, अब करेगा कौन? आकाश करेगा। तो आकाश का एफिशिएंसी कितना है? चार है। तो बस चार की एफिशिएंसी से शेष कार्य को करेगा। तो कितना दिन में करेगा आकाश? चार चौक सोलह, चार दूना चार चौक सोलह, चार दूना आठ, बयालीस दिन आकाश को लगेगा शेष कार्य को पूरा करने में। बयालीस दिन आप यहाँ लगा, उससे पहले बारह दिन यहाँ लगा, तो टोटल दिन कितना हो गया? हमको टोटल दिन निकालना है, ठीक है। टोटल डेज कितना दिन में टोटल कार्य खत्म वो निकालना है। ये नहीं कि आकाश का सिर्फ, आकाश का पूछता तो सिर्फ बयालीस, आकाश शेष कार्य को बयालीस में किया और दोनों मिलकर बारह दिन तक किया, तो दो दूना चार, दो दो चार, चार एक पाँच, यानी चौवन दिन लगा टोटल कार्य को खत्म करने में दोनों को मिला के। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा चौवन दिन।
आई होप आप प्रश्न को समझ गए होंगे। टाइम एंड वर्क से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था जो हम आपको बता दिए। आप इस कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा कैसे किए, है ना। प्रश्न आ गया जीके जीएस से। मगध महाजनपद का पहला शासक जो इसके विस्तार पर महत्वपूर्ण प्रभाव के लिए जाना जाता था। ओहो, मगध महाजनपद, महाजनपद कितने थे? तो महाजनपद, महाजनपद सोलह थे। कितने थे? सोलह। सबसे शक्तिशाली, सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन थे? सबसे शक्तिशाली, बड़ा सबसे शक्तिशाली तो मगध। कौन थे? मगध। तो ये मगध का पहला जो शासक था वो कौन था? मगध, वो था बिंबिसार। कौन था? बिंबिसार। इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बिंबिसार। इसी के बेटा कौन था? अजातशत्रु। इसी के बेटा अजातशत्रु, अजातशत्रु बेटा उदयन, याद रखिएगा। और ये अशोक मौर्य वंश का शासक था, मौर्य वंश का तीसरा शासक था। इसके पिताजी बिंदुसार, बिंदुसार का पिताजी चंद्रगुप्त मौर्य, याद रखिएगा सारे पॉइंट को। प्रश्न है, ये साइंस से है कि ऐसे परमाणु होते हैं जिनकी द्रव्यमान संख्या समान किंतु परमाणु संख्या भिन्न। यहाँ से दो कॉन्सेप्ट याद रखिएगा, द्रव्यमान संख्या समान, द्रव्यमान संख्या समान, ये खाने वाला सामान नहीं है, यहाँ आकर हटने हट जाएगा। द्रव्यमान संख्या समान और परमाणु संख्या, ये दोनों कॉन्सेप्ट याद रखिएगा। पर मोस्ट भी भाई परमाणु संख्या भिन्न, ठीक है। और दूसरा वाला कॉन्सेप्ट में द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न लेकिन परमाणु संख्या समान, परमाणु संख्या समान। तब बताइए इन दोनों सिचुएशन में क्या क्या होगा, किसको क्या कहेंगे। जब द्रव्यमान संख्या समान परमाणु संख्या भिन्न रहेगा तो उसको कहेंगे समभारिक। क्या कहेंगे? समभारिक। जब द्रव्यमान संख्या भिन्न परमाणु संख्या समान रहेगा इसको बोलते हैं समस्थानिक। क्या बोलते हैं? समस्थानिक। ये दोनों कॉन्सेप्ट को आपको याद रखना है हर हालत में, ठीक है। अब आइए प्रश्न में। प्रश्न में देखिए द्रव्यमान संख्या समान है परमाणु भिन्न है, द्रव्यमान समान रहेगा तो समभारिक, द्रव्यमान समान रहेगा तो समभारिक, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। अगर परमाणु समान रहेगा तो समस्थानिक, दोनों को बता दिया, आप दोनों को याद रखिएगा। प्रश्न फिर से इंग्लिश से संबंधित आ गया। यहाँ पे आपको एक्टिव पैसिव तो जानबे करते हैं। Subject the short man was being, देखिए ये तो पास्ट चले गया ना, मतलब पास्ट कहते हैं <laughs> पैसिव है, पैसिव का स्ट्रक्चर है। आपको अब आपको इसको एक्टिव बदलना। पहले क्या करते थे, एक्टिव देते थे, अब पैसिव आसान होता हो जाता था, लेकिन आप क्या करते हैं एग्जामिनर, मतलब पैसिव देते हैं, उसको कहता है अब एक्टिव, एक्टिव में चेंज करो। तो यहाँ पे जिसको स्ट्रक्चर पता है वही बना पाएगा। यहाँ पैसिव में स्ट्रक्चर है, यानी कि वाज के बाद बीइंग लग के वर्ब का थर्ड फॉर्म हुआ, तो किसका पैसिव का स्ट्रक्चर है, तो पास्ट इम्परफेक्ट टेंस का लिख देते हैं, पास्ट इम्परफेक्ट।
पास्ट इम्परफेक्ट टेंस का हम एक्टिव पैसिव दोनों का स्ट्रक्चर लिख देते हैं, active voice passive voice. Active का स्ट्रक्चर होता है subject plus was were plus verb का चौथा form V four plus object, ठीक है। पैसिव का होता है ऑब्जेक्ट प्लस वाज वेयर तो रहबे करता है, प्लस बीइंग, बीइंग लग जाता है। उसके बाद पैसिव में हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म बाय सब्जेक्ट, ठीक है, ये होता है। अब यहाँ वाज वेयर के बाद बीइंग के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म दिया ना, वाज वेयर वाज बीइंग वर्ब का थर्ड फॉर्म, यानी पैसिव का स्ट्रक्चर है। इसका एक्टिव का स्ट्रक्चर क्या होगा, सब्जेक्ट वाज वेयर वर्ब का I N G form. देखिए किस ऑप्शन में सब्जेक्ट वाज वेयर वर्ब का I N G form है। यहाँ ऑप्शन ए में दिया आर, आर वाला तो होगा नहीं, ये तो गया। उसके बाद ऐसे कर देते हैं, फिर बी, बी में तो यहाँ प्रेजेंट डेफिनेट घुसा दिया, सी में तो पास्ट इनडेफिनेट कर दे, नहीं पास्ट इम्परफेक्ट चाहिए। देखिए वाज वेयर के बाद वर्ब का चौथा फॉर्म I N G form, यही वाला ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसी का पैसिव का स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया था, ठीक है, समझ गए, स्ट्रक्चर को आप याद रखिएगा। प्रश्न आ गया फिर मैथ से संबंधित। ओहो क्या प्रश्न है, प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको देखिए ध्यान से। एक व्यक्ति ने सूची मूल्य पर, यानी सूची मूल्य समझते हैं मार्क प्राइस, सूची मूल्य पर चालीस परसेंट का छूट, चालीस परसेंट का छूट, ध्यान से। उसके बाद उसने प्रत्येक बीस परसेंट की दो क्रमागत छूट, अब बीस परसेंट का दो क्रमागत छूट निकालने का कौन सा फॉर्मूला पता है, A plus B minus A B by hundred, ये फॉर्मूला जानते होंगे। तो बीस परसेंट क्रमागत छूट, तो बीस प्लस बीस माइनस बीस गुना बीस बाय सौ, बीस बीस चालीस माइनस चार सौ बट्टे एक सौ, दो जीरो दो जीरो खत्म, तो चालीस माइनस चार घटेगा छत्तीस परसेंट, ठीक है। बीस परसेंट दो का जो है ना, बीस परसेंट दो क्रमागत छूट, एकल जो छूट होगा वो कितना, बीस परसेंट कितना होगा, छत्तीस, छत्तीस परसेंट। तो उसे दो सौ बहत्तर रुपया अधिक देने पड़ते हैं। इन्हीं दो, इन्हीं दोनों का अंतर कितना है, दो सौ बहत्तर रुपया। बिल्कुल शॉर्ट में, बिल्कुल एक लाइन में, चालीस परसेंट का छूट, एकल छूट चालीस परसेंट। फिर कहता बीस परसेंट की दो क्रमागत छूट का एकल छूट निकाल लिए, छत्तीस परसेंट कैसे निकाले, ये ए बी वाला में निकाल बैठा के। अब इन दोनों का अंतर दो सौ बहत्तर है, तो चालीस परसेंट में छत्तीस परसेंट घटेगा तो चार, चार परसेंट, चार परसेंट का वैल्यू कितना, दो सौ बहत्तर। तो यहाँ से एक परसेंट का वैल्यू निकाल लीजिएगा, तो चार से दो सौ बहत्तर कितना बार में कटेगा, दो चार छः का चौबीस, तीन चार अट्ठे बत्तीस, अड़तीस बार, मतलब अड़सठ बार में। एक परसेंट का वैल्यू अड़सठ, और कोई चीज़ अपने आप में सौ परसेंट होता है, कितना, सौ परसेंट, तो सौ परसेंट का वैल्यू कितना, एक परसेंट का वैल्यू अड़सठ, तो सौ परसेंट का वैल्यू अड़सठ सौ। तो आपका आंसर ऑप्शन ए अड़सठ सौ। कितना आसान है, इसी तरह आपको बनाना है, समझ गए ना। बेसिक जाएगा तो ओहो बहुत लंबा चला जाइएगा, ये तो क्या है, बेसिक है ना। ये आ गया हिंदी से, लो सन्मार्ग कौन सा संधि है, तो पहले आपको सन्मार्ग का संधि विच्छेद करना पड़ेगा। तो सन्मार्ग का संधि विच्छेद सत धन मार्ग, सत धन मार्ग आ गया हलंत, हलंत आ जाएगा तो स्वर होगा नहीं, विसर्ग होगा नहीं, इनमें से कोई होगा नहीं। इसका आंसर ऑप्शन बी व्यंजन, जिसमें हलंत आ गया तो व्यंजन। ये आज का लास्ट प्रश्न है, हम इसका, इसका जो आंसर होगा हम नहीं देंगे, हम नहीं देंगे, कौन देंगे, तो आप देंगे, कौन देंगे, आप देंगे, हम नहीं देंगे, हम बहुत दे दिए।
प्रश्न है, एक बार हम पढ़ देते हैं कि माजुली, माजुली नदी दी ब्रह्मपुत्र नदी पे है, किस राज्य में होगा? तो पता ही होगा आप लोग को, जिसको पता होगा उसको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। देखते हैं कौन कौन देते हैं कमेंट बॉक्स में इसका आंसर, किसको किसको पता है। माजुली नदी द्वीप किस में है? ब्रह्मपुत्र नदी पे, किस राज्य में है? तो ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स आज का प्रश्न बस यहीं तक था। सारे प्रश्नों को विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ बता दीजिए। आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए तथा हमारा यूट्यूब चैनल Crazy Gs Adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। Thanks for watching video, धन्यवाद। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।